चलो आज के लेक्चर में बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, हर्षवर्धन और हर्षचरिता से रिलेटेड। ठीक है, हमें गुप्ता रूलर्स के बारे में वैसे तो बहुत सारे सोर्सेज से पता चलता है, जिसमें से सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट सोर्स हैं इनके टाइम की इंस्क्रिप्शन और कुछ सिक्के। सिक्के इनके काफ़ी ज़्यादा यूनिक हैं क्योंकि इनके सिक्के गुप्ता रूलर्स की लाइफस्टाइल के बारे में बताते हैं कि they were not just ruler who were interested in war और एक्सपेंशन ऑफ देयर किंगडम, बल्कि ये कल्चर के भी दीवाने थे। जैसे राजा को दिखाया गया बड़े सारे सिक्कों के ऊपर कि वो वीणा प्ले कर रहा है या गा रहा है, ठीक है। रानी को भी ऐसा दिखाया गया, जैसे ये दो सिक्के हैं फेमस गोल्ड कॉइन्स। और एक बात बताऊं मैं आपको, जो न्यूमिस्मेटिक, क्या होता है न्यूमिस्मेटिक कशिश? काफी बार हम इस टर्म को यूज कर चुके हैं क्लास के अंदर। क्या होता है? वेरी गुड, कॉइन्स की स्टडी को न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। जो न्यूमिस्मेटिक सिक्कों की आकृति जो गुप्ता पीरियड के टाइम पर यूज हुई है ना, ऐसी इतिहास में कभी भी यूज नहीं हुई। बहुत फेमस इनके सिक्के, आप देखो इमेजिन करके देखो, उस टाइम पर जब टेक्नोलॉजी नहीं इतनी, कुछ भी नहीं, शेप देख रहे हो, इस पे एनग्रेविंग्स देख रहे हो, इमेजेस देख रहे हो, एक तरीके से पोर्ट्रे है बहुत अच्छा ये एक तरीके से, ठीक है। यहाँ पर राजा जैसे ये वीणा बजा रहा है, तो ये सब चीजें सिक्कों पे शो करना, सिक्कों पे इस तरह की आकृतियां बनाना, कला बनाना, ये एक काफी ज्यादा रिमार्केबल थिंग है यहाँ की। इसके अलावा एक बहुत फेमस इंस्क्रिप्शन जिसके बारे में हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर कवर करा था, जो कि गुप्ता पीरियड के बारे में हम हिंट देती है, वो है इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन, जो कि एक्चुअल में तो है अशोका की, कल मैंने बताया था, जो कि एक्चुअली तो अशोका की है, लेकिन इस पे बाद में one of the famous Gupta rulers Samudragupta ने, Samudragupta के बारे में भी लिखा गया, ठीक है। और ये इंस्क्रिप्शन किसने बनाई थी? ये इंस्क्रिप्शन बनाई थी Samudragupta के कोर्ट पोएट ने। क्या नाम था अलंकृता उसका? क्या नाम था? Harishena, ठीक है, उसका नाम था कशिश Harishena, ठीक है। हमें इसके अलावा राइटर ये कह रहा है कि गुप्ता रूलर्स के बारे में जो हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर बातें करी, इंस्क्रिप्शन कॉइन्स के बारे में पता लगता है, कुछ कुछ किंग्स की बायोग्राफीज भी लिखी गई, उनके, उनसे, उनके थ्रू भी हमें पता लगता है, ठीक है। यहां पर एक एक फेमस रूलर था जो कि हमारी आज की क्लास से स्टार्ट होगी, हर्षवर्धन।
हर्षवर्धन, इसने आज से लगभग 1400 साल पहले रूल करा था। ये इस टाइम का एक फेमस रूलर था। हर्षवर्धन का एक फेमस कोर्ट पोएट था। कोर्ट पोएट मतलब इनके दरबार की शान हुआ करते थे। कशिश, आशिमा, अलंकृता, इनके दरबार की शान हुआ करते थे कुछ कोर्ट पोएट। हमने कल पढ़ा था इसके बारे में कि कोर्ट पोएट कौन होते हैं। Banabhatta, Banabhatta, the pronunciation is Banabhatta, A silent. तो हर्षवर्धन का कोर्ट पोएट कौन था? बाणभट्ट। जैसे Samudragupta का कोर्ट पोएट कौन? Harishena. ठीक है, तो बाणभट्ट ने इसकी तारीफ में, तारीफ में क्या एक तरीके से इसकी लाइफ के बारे में, हर्षवर्धन के बारे में एक बुक लिखी थी जिसको हम लोग कहते हैं हर्षचरिता। हर्षचरिता को हर्षवर्धन, हर्षचरिता को बाणभट्ट ने संस्कृत के अंदर लिखा था। तो मैं आपको ये बता रहा था कि बाणभट्ट जो था वो कोर्ट पोएट था हर्षवर्धन का। हर्षवर्धन एक रूलर था इस टाइम पर। उसने हर्षवर्धन के बारे में एक बुक लिखी थी, ठीक है, हर्षचरिता के नाम से। इसको इसने संस्कृत लैंग्वेज के अंदर लिखा था। ठीक है, मुझे एक बात बताओ जरा आशिमा, ये दो वर्ड्स होते हैं, आउट ऑफ द कंटेक्स्ट एक चीज आपसे बस पूछना चाह रहा हूं मैं, बायोग्राफी और ऑटोबायोग्राफी में फर्क क्या होता है?
ऑटोबायोग्राफी हम खुद लिखते हैं, बायोग्राफी हमारे लिए कोई लिखता है।
हाँ, ऑटोबायोग्राफी के अंदर पर्सन जो होता है वो खुद लिखता है, एक तरीके से आप इसको बहुत इजी लैंग्वेज के अंदर समझ सकते हो, एक तरीके से पर्सन की डायरी। ठीक है, और बायोग्राफी जो होती है वो कोई और पर्सन, अदर पर्सन, ये जो टारगेट पर्सन होता है इसके लिए लिखी जाती है। ठीक है, ये चीज क्लियर है सबको? तो यहां पर हमें जो बाणभट्ट है इस हर्षचरिता से, हर्षचरिता की बुक के थ्रू जो कि संस्कृत में लिखी गई, किंग हर्षा, हर्षवर्धन कह लो, शॉर्ट में हर्ष कह लो, इसके बारे में हमें इसकी जीनोलॉजी बताता है। सबसे पहले तो व्हाट इज जीनोलॉजी हमने कल कवर करा था। इसकी फैमिली history के बारे में बताता है कि इसके पूरा जो प्रीवियस रूलर्स थे, ठीक है, फैमिली के जो रूलर्स थे वो कैसे थे, उनका रूल कैसा था, कहाँ कहाँ तक उन्होंने अपने एम्पायर को एक्सपेंड करा था, और उसके पुराने पूर्वजों खानदान के बारे में बात करते करते फाइनली ये बुक खत्म होती है कि किस तरीके से हर्षवर्धन राजा बना। ये तक का पूरा इसने टाइम पीरियड बाणभट्ट ने हर्षचरिता बुक के अंदर हर्षवर्धन के बारे में संस्कृत लैंग्वेज में ये कवर कर रखा है कि उसके प्रेडिसेसर्स कौन-कौन से और राजा बनने तक की उसकी जर्नी कैसी। हमने प्रीवियस चैप्टर के अंदर चैप्टर नंबर 9 जो हमारा था, याद है एक ट्रैवलर को कवर कर रहा था, चाइनीज ट्रैवलर शुएनजैंग, है ना। शुएनजैंग कशिश कौन से रिलीजन को प्रीच करता था? कौन से रिलीजन को?
शुएनज़ेंग एक चाइनीज ट्रैवलर था, ये तो मैंने बता दिया। कौन से रिलीजन को प्रीच करता था अलंकृता? बुद्धिज्म, ठीक है, याद रखना। ज्यादातर जो चाइनीज ट्रैवलर आए हैं हमारे, ज्यादातर क्या ऑलमोस्ट मैं तो कहूँगा सभी बुद्धिज्म के प्रीचर्स थे, ठीक है। इसने काफी ज्यादा टाइम बिताया हर्षवर्धन के कोर्ट में। अब देख रहे हो ये वाली चीज वहां पर गिवन नहीं थी, लेकिन यहाँ से आपको कनेक्ट करनी है, इसलिए मैं कहता हूँ कि एनालिसिस पावर अपनी स्ट्रॉन्ग रखा करो through multiple readings of NCERT. अब अगर आपको शुएनज़ेंग के बारे में कुछ याद ही नहीं आ रहा सिर्फ उसके नाम के अलावा किसी को भी, तो फिर आप कनेक्ट कैसे करोगे कि पहले वो किसके कोर्ट में आया था और कहाँ उसने टाइम स्पेंड करा और कहाँ कहाँ गया वो, ठीक है। और हर्षवर्धन के कोर्ट में उसने एक बहुत ज़्यादा डिटेल्ड अकाउंट यहाँ पर लिखा। तो एक तरीके से ये पैराग्राफ आपको पता है क्या समझा कर गया है कि अगर हमें किसी रूलर की history को रिकंस्ट्रक्ट करना है इस टाइम पीरियड पर, तो हमारे लिए क्या-क्या चीज़ें काम की हैं, उसने आपको वो ये चीज़ें गिनवाई हैं आज के लेक्चर के अंदर। देखो वो क्या बोल रहा है कि history को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए क्या-क्या चीज़ें काम की होती हैं। सबसे पहले वो बात कर रहा है इंस्क्रिप्शन की। ये ancient history के अंदर ये जितनी भी चीज़ें जो लिस्टिंग कर रहे हैं ना, वो काफ़ी बार कर चुके हैं और हमें पता है ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। इंस्क्रिप्शन हो गए, कॉइन्स हो गए, बायोग्राफीज हो गई, ऑटोबायोग्राफीज भी हो सकती हैं, लेकिन ऑटोबायोग्राफीज लिखने का सबके पास टाइम नहीं था, तो इसकी एक्यूरेसी तो यार मैं एक तरीके से बिल्कुल ना के बराबर मानूंगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि है, जो कि हम जिसको फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं चीज़ों को, लेकिन सामने वाला हो सकता है उसे बहुत अच्छे से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, वो है ट्रैवलर्स अकाउंट। ट्रैवलर्स अकाउंट, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो होती है हमें पता लगता है। और इसके अलावा बायोग्राफीज तो चलो हो ही गया, बायोग्राफीज जनरली इनके कोर्ट पोएट या फिर इनके जो कोर्ट हिस्टोरियंस होते थे वो लिखते थे। तो जैसे शुएनज़ेंग ने इसके बारे में लिखा हर्षवर्धन के बारे में, और डिटेल्ड अकाउंट छोड़ कर गया, ठीक है। और, और जानते हैं हर्षवर्धन के बारे में। हर्षवर्धन ऐसा नहीं है कि उसने जब गद्दी हासिल करी थी राजा बनने की, तो जर्नल, जनरली हमें ये लगता है कि जो सबसे बड़ा बेटा हुआ करता होगा उस टाइम पे राजा का, तो वो राजा अपने सबसे बड़े प्रिंस को वो गद्दी देका, देता होगा। लेकिन हर्षवर्धन के केस में ऐसा नहीं था, ये सबसे बड़ा बेटा नहीं था अपने फादर का, ठीक है। लेकिन ये बहुत काबिल था, ये बहुत काबिल था। जब इसके पिताजी की और बड़े भाई की मौत हो जाती है, उसके बाद ये राजा बनता है थानेसर का, ठीक है। वेयर इज थानेसर टुडे? ये जगह कहां पर है थानेसर? कशिश कहां पर है जगह?
Thanesar is in Haryana, currently Haryana के अंदर है। तो इसका जो साला था, ब्रदर इन लॉ, किसका brother in law? Brother in law साला ही होता है, आई थिंक आपको पता है, ठीक है। वो रूलर बना कन्नौज का, ठीक है। Where is Kannauj? Where is Kannauj? कहां पर? Kannauj is located in Uttar Pradesh, ठीक है। And he was killed by the ruler of Bengal. देखो क्या क्या चल रहा है, कंटेक्स्ट समझना। हर्षवर्धन सबसे बड़ा बेटा नहीं था, इसका एक बड़ा भाई भी था जो मर गया था। फादर थे, उनकी भी डेथ हो गई थी। इसका जो साला था उसने कुछ टाइम तक कन्नौज में, यूपी के अंदर एक जगह है कन्नौज, वहां पर इसने रूल करा, लेकिन बाद में वो भी मर जाता है, बंगाल का रूलर उसे मार देता है, ठीक है। उसके बाद कन्नौज की गद्दी भी संभाल ली इसने। इससे पहले कौन सी गद्दी संभाल रहा है वो, ये ध्यान देना, क्योंकि आ सकता है देखो कि थानेसर और कन्नौज पे रूल करने वाला ऐसा ancient history के अंदर कौन सा रूलर था, ठीक है। तो ये साइट्स आपको वैसे भी मैंने आपको बताया पता होनी चाहिए, और ये ऐसे याद रहती है कि जब आप इसकी ना करंट लोकेशन जानते हो, जैसे अभी हमने बात करी कि ये हरियाणा के अंदर और ये यूपी के अंदर, ठीक है। और उसके बाद इसने ना बदला लिया कि रूलर ऑफ बंगाल से कि तुमने मेरे साले को कैसे मारा। ऑब्वियसली बात है बीवी का प्रेशर रहा होगा, ठीक है, कि मेरे भाई को मार दिया भाई, अगर तुम मुझसे सच्चा प्यार करते हो तो जाओ बदला लेकर आओ। तो उसने फिर रूलर ऑफ बंगाल के खिलाफ एक आर्मी खड़ी कर दी। हालांकि ये ईस्टर्न साइड पे काफी ज्यादा सक्सेसफुल था। ईस्टर्न साइड यहाँ पर आई थिंक बंगाल की बात ही हो रही है क्योंकि वही ईस्टर्न साइड पे पड़ता है। ईस्टर्न साइड में काफी ज्यादा सक्सेसफुल था। इसने मगध को कॉन्कर करा, ठीक है, और बंगाल साइड को भी कॉन्कर करा, लेकिन और कहीं सक्सेसफुल नहीं हो पाया। ये अपनी पत्नी का बदला ही ले पाया अपने साले के लिए, ठीक है। तो बंगाल के ऊपर और मगध के ऊपर तो ईस्टर्न साइड के अंदर कब्जा कर लिया, लेकिन और कहीं इतना ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया। वेयर इज मगध, जल्दी बताओ। बिहार, ठीक है। उसने फिर नर्मदा क्रॉस करी, नर्मदा क्रॉस करी डेक्कन पहुंचने के लिए, ठीक है। ये देखो, ये देखो, एक तरीके से आप ऐसा मान लो ये नर्मदा और इसने फिर डेक्कन, बस इसके बाद आप क्रॉस कर देते हो सेंट्रल इंडिया खत्म, सेंट्रल इंडिया शुरू, और एक तरीके से ये फिर एरिया आपका यहाँ से शुरू हो जाता है डेक्कन वाला पार्ट, ठीक है। यहाँ पर ये गया। अच्छा, डेक्कन वाले पार्ट को ना जैसे हमने प्रीवियसली पढ़ा था Samudragupta के टाइम पर, तो आप याद रखना कि हम लोग इसको दक्षिण पथ के नाम से भी उस टाइम पर बोलते थे, ठीक है। दक्षिण पथ, कोई भी चीज जो दक्षिण दिशा होती है वो साउथ होती है, दक्षिण पथ, ठीक है, दक्षिण पथ।
जो वर्ड होता है ना दक्षिण, it is related to the direction south. अब आप कहोगे कि पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से साउथ इंडिया तो नहीं था वो, वो तो यहाँ पर बोल रहा था दक्षिण पथ के रीजन को, ये जो रेडेड डॉट्स हैं। हाँ तो ठीक है ना, कोई भी चीज़ जो सेंट्रल इंडिया से नीचे हो गई वो दक्षिण पथ का मतलब वो साउथ इंडिया का ही पार्ट है। डेक्कन से बस आप ऐसा मान लो कि ये जब पेनिनसुलर इंडिया की शुरुआत हो जाती है, बस उस टाइम पे रूलर्स के लिए कोई भी जगह बस इस लक्ष्मण रेखा के इर्द गिर्द है, बस इस लाइन के अगर इर्द गिर्द है तो वो दक्षिण है, डेक्कन है। ठीक है, हम क्या पढ़ रहे थे? तो इसने नर्मदा क्रॉस करी, डेक्कन पहुंचा, लेकिन इसको ये एक रूलर को वहां पर हराना चाहता था साउथ इंडिया के अंदर, जो कि था पुलकेशिन टू उसका नाम था, और ये चालुक्य डायनेस्टी से बिलोंग करता था। ठीक है, ये चालुक्य डायनेस्टी का एक रूलर था जिसका नाम था पुलकेशिन टू। ठीक है, इसको इस रूलर ने, किसको, किसकी बात हो रही है यहां पर? हर्षवर्धन। हर्षवर्धन को पुलकेशिन टू ने रोक लिया। हर्षवर्धन, हर्षवर्धन जो है ऐसा कह सकते हो कि चालुक्य डायनेस्टी को हराना चाहता था लेकिन हरा नहीं पाया और इसके रूलर ने इसके रोक दिया जिसका नाम था पुलकेशिन टू। ठीक है, तो वो कह रहा है look at the political map of India और प्रेजेंट डे स्टेट्स बताओ जहां पर हर्षवर्धन जो था जब वो बंगाल वगैरह और नर्मदा वगैरह वो क्रॉस करते तो कैसा, तो ये तो साइड हो गई एमपी क्रॉस करते करते बंगाल आज के टाइम में भी बंगाल है, और जिन जिन जगह पर ये था हम ये देख ही लिया, थानेसर हरियाणा और कन्नौज यूपी के अंदर। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बताओ, पूछो, कोई डाउट? ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की जो कि ऊपर वाले से ही कहीं ना कहीं रिलेटेड है, पल्लवास, चालुक्यास और पुलकेशन की प्रशस्ति। प्रशस्ति होता है जब भी कोई इंस्क्रिप्शन वगैरह किसी की प्रेज में लिखी जाती है, तो इसका मतलब ही होता है इन द प्रेज ऑफ। जैसे Samudragupta ने Ashokan Pillar इंस्क्रिप्शन इलाहाबाद के अंदर यूज करके अपनी चीजें लिखवाई थी अपने कोर्ट पोएट से कहकर, Harishena से कहकर। तो हम जानते हैं पल्लवास डायनेस्टी के बारे में, चालुक्यास डायनेस्टी के बारे में, और चालुक्यास डायनेस्टी से अभी हमने एक पर्सन का नाम अभी सुना, पुलकेशन टू, जिसने हर्षवर्धन को रोक दिया। तो जो पल्लवास और जो चालुक्यास थे ना, यहां पर देखो, जो पल्लवास और जो चालुक्यास थे ये साउथ इंडिया के अंदर उस टाइम, उस टाइम पीरियड की Ancient History की काफी इंपॉर्टेंट रूलिंग डायनेस्टीज रही हैं। सबसे बेसिक सवाल तो दिमाग के अंदर तो कंसेप्ट आपको यही यही बना लेना चाहिए कि साउथ इंडिया की डायनेस्टीज की बात आए तो आप याद रखना कि पल्लवास और जो चालुक्यास हैं वो साउथ इंडिया की डायनेस्टी है, और ये वाइसी वर्सा भी हो सकता है कि पल्लवास और चालुक्यास कहाँ की डायनेस्टी है, तो वो उसका आंसर है साउथ इंडिया। ठीक है, डायनेस्टीज थी साउथ इंडिया की। तो मैंने आपको बताया वाइसी वर्षा करके कंसेप्ट जैसे यहाँ से भी कवर हो सकता है कि आप अगर साउथ इंडिया के बारे में मेंशन कर रहे हो तो याद रखना कि पल्लवास और जो चालुक्यास है ये से रिलेटेड, और अगर पल्लवास चालुक्यास के बारे में मेंशन कर रहे हो तो साउथ इंडिया रीजन से रिलेटेड ये डायनेस्टीज थी दो, ठीक है। जो किंगडम था पल्लवास का वो स्प्रेड होता था, इनकी कैपिटल थी एक जगह पर, याद रखना उस जगह का नाम, इनकी कैपिटल कांचीपुरम, कांचीपुरम इनकी कैपिटल थी। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? किंगडम ऑफ पल्लवास, पल्लवास की बात हो रही है। तो हम ऊपर वाले पार्ट को एक बार ही हटा देते हैं, ये हमने हटाया, ठीक है, और सिर्फ अभी हम लोग बात करेंगे सिर्फ इसकी, पल्लवास के किंगडम की। तो इनकी कैपिटल क्या थी? कांचीपुरम, ठीक है। कांचीपुरम कावेरी नदी जो है साउथ इंडिया के अंदर, वहां तक उस डेल्टा तक उनका पार्ट जो था, रीजन जो था, किंगडम जो था वो फैलता था। जबकि अगर हम लोग बात करें दूसरी दूसरी तरफ ऑन द अदर हैंड चालुक्यास के बारे में, तो चालुक्यास का जो इन्फ्लुएंस था, रीजन ऑफ इन्फ्लुएंस था, वो था रायचूर दोआब, जो कि कृष्णा और तुंगभद्रा रिवर के बीच में आने वाला रीजन था, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले चलो हमने ये तो देख लिया, याद रखना पल्लवास कांचीपुरम से बिलोंग करते थे कावेरी रिवर के पास, और जो चालुक्यास जो थे वो कृष्णा और तुंगभद्रा रिवर के पास उनका इन्फ्लुएंस था, ठीक है। मुझे ये बताओ आप, मैंने यहां पर जैसे अगर मैं ये बनाऊं, ये नदी और एक ये, इस वाले को हम लोग बोलते हैं जो मैंने ऊपर बनाई है, यहां पर हम लोग इसको बोल देते हैं कृष्णा, और यहां पर मैं लिख देता हूं ये है तुंगभद्र, तुंगभद्र। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं, इधर एक वर्ड यूज हुआ है दोआब, ये दोआब क्या होता है? एक एक बात बता देना चाहता हूं, ये वर्ड ना दोनों लैंग्वेजेस के लिए कॉमन है, इंग्लिश में भी यही होता है, हिंदी में भी यही होता है दोआब। लेकिन ये होता क्या है दोआब, क्या होता है दोआब? जैसे साउथ इंडिया की बड़ी सारी डायनेस्टीज ना, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, साउथ इंडिया की बड़ी सारी डायनेस्टीज ना दोआब के अंदर आती थी।
वहाँ पे
जैसे जब हम मेडिवल हिस्ट्री के अंदर बढ़ेंगे ना तो हम देखेंगे कि जो विजयनगर विजयनगर का जो रूल था ना कृष्णदेव राय का, वो भी दोआब में लोकेटेड होता था। दोआब मतलब होता क्या है पहले मुझे ये बताओ, अगर कोई आप में से जानता है। बोलो अलंकृत, आप कुछ कह रहे थे, बताओ बताओ।
जहाँ पे दो।
Very good, very good, very good, very good, सही है, यही एक्सप्लेनेशन है। देखो दो रिवर्स के बीच का जो एरिया होता है ना, और साउथ इंडिया की रिवर्स का ये जो है ये अच्छी खासी रिवर्स हैं, बहुत ज़्यादा फर्टाइल लैंड वहाँ पर बनाती हैं, अभी से नहीं बहुत साल पहले से बना रही हैं, एंशिएंट टाइम से बना रही हैं। तो इनके बीच का जो, जैसे मैंने येलो पोर्शन में ये जो रीजन मार्क करा है, ये बन जाता है दोआब, यहाँ फर्टाइल रीजन है। तो ये धीरे धीरे करते यहाँ पर पहले सेटलमेंट होती है, दोआब रीजन में हमेशा पहले सेटलमेंट होती है, फिर धीरे धीरे करके लोग एक एग्रीकल्चर लाइफ बिताते हैं, कहने का मतलब सेटल्ड लाइफ बिताते हैं, फिर वहाँ पर किंगडम्स फाउंड होते हैं, एम्पायर्स फाउंड होते हैं, फाइनली जाते जाते बन जाती हैं डायनेस्टीज। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ मेडिवल इंडिया में फेमस डायनेस्टी ये भी एक दोआब पर थी, विजयनगर एम्पायर। विजयनगर एम्पायर आप मुझे कल की क्लास में बताओगे, आपका होमवर्क है कौन सी दो नदी के संगम पर ये था, या फिर अगर मैं आपसे पूछूँ कौन से रिवर दोआब का पार्ट था विजयनगर। और अगर आपसे कोई पूछे चालुक्यन डायनेस्टी कौन से दोआब पे था, तो आप बोला रायचूर दोआब। रायचूर अगर याद ना हो तो बस आप इतना याद रखना, कृष्णा तुंगभद्रा रिवर्स के बीच का जो रीजन है, जैसे जो मैंने यहाँ पर प्लॉट करा है, ये, ये रही हमारी कृष्णा रिवर और नीचे मैंने बनाई थी ये तुंगभद्रा रिवर। विजिबल है, दिख रहा है ना सबको, ज्यादा छोटा तो नहीं लिखा? अच्छा, विजयनगर भी रायचूर दोआब पे था। एक बारी कंफर्मेशन के साथ मुझे कल की क्लास से पहले सब तीनों की तूने आंसर देना, अगर आप जानते हो अच्छी बात है, लेकिन एक बारी कंफर्मेशन के साथ मुझे कल फिर से कंफर्म करना, ठीक है। तो ये आप कह रहे हो कि विजयनगर एम्पायर भी रायचूर दोआब पे है, एक बारी सारे लोग मुझे कल कंफर्म करके बताएंगे। उसके बाद हमने ऊपर ये तो देख लिया था, देखना एक मिनट इसको मिटा देता हूं मैं पहले ये वाले पार्ट को। बगल की इंफॉर्मेशन आप समझ गए ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, कशिश, आशिमा, अलंकृता समझ गए ना। एक, एक बात और बताना चाहता हूं, जैसा कि मैंने बोला ये हिंदी इंग्लिश के लिए कॉमन है। दोआब ना, ये जो जगह बनी ये एक तरीके से ना जैसे डेल्टा वगैरह और रिवर्स ट्रिब्यूटरीज बनती है ना, ये एक ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर है, ये ज्योग्राफिकल फिनोमेना होता है दोआब, याद रखना। हम इसको ज्योग्राफी के अंदर भी पढ़ेंगे, तमिलनाडु वगैरह की तरफ जब मूव करेंगे हायर क्लासेस में, तब मैं आपको दोआब बताऊंगा कि दोआब कैसे बनता है। जैसे अब सुनने में हमें ऐसा लगता है ना कि ये दो नदी के बीच का जो रीजन है तो यहाँ पर ना काफी ज्यादा ये कीचड़ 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 फैला होगा, लेकिन यही कीचड़ जो एक तरीके से बैलेंस तरीके में फर्टाइल कर दिया जाता है, फिर वहां पर लैंड वगैरह बन जाता है, लोग घर वगैरह बना के रहने लग जाते हैं, खेती बाड़ी बहुत तरीके से परफेक्ट हो जाती है, फिर सेटल्ड लाइफ बिताने के बाद किंगडम, एम्पायर, डायनेस्टी वगैरह बनाने लग गए थे जब लोग, तो वो दोआब होता है। और नाम है इस जगह का, जैसे कृष्णा तुंगभद्रा के बीच का जो रीजन है उसका नाम रायचूर है। तो बस अब रायचूर कहां पर है? रायचूर कृष्णा और तुंगभद्रा के बीच में सैंडविच्ड है। क्या बोल रहा हूं मैं? ये कृष्णा और तुंगभद्रा रिवर के बीच में सैंडविच्ड है, सैंडविच की तरह बीच में चीज के टुकड़े की तरह दो ब्रेड, एक, एक ऊपर ब्रेड एक नीचे ब्रेड है, ऐसे आ रखा है, तो सैंडविच्ड है एक तरीके से, तो इसको दोआब कहते हैं। जब भी कोई फर्टाइल लैंड का एरिया दो नदियों के बीच में सैंडविच्ड होता है उसको दोआब कहते हैं, ये डेफिनेशन होती है इसकी, समझ गए। दो नदियों के बीच का एरिया जो कि फर्टाइल होता है और जो सैंडविच्ड होता है दो नदियों के बीच में, वो, वो पानी पानी वाला एरिया नहीं होता, वो फर्टाइल होता है, उसको दोआब कहते हैं, ठीक है। मैं आपको ये बता रहा था कि यहाँ पर ऊपर इन्होंने ये काम तो कर दिया हमारे लिए, इन्होंने कांचीपुरम हमें ये तो बता दिया, ठीक है, कि ये पल्लवास की कैपिटल है, लेकिन जब चालुक्यास की कैपिटल बताने की बात आई थी ना, तब इन्होंने सिर्फ हमें इतना कहा था कि ये कृष्णा तुंगभद्रा के बीच में जो दोआब रीजन है, रायचूर दोआब, ये वो है। इन्होंने कैपिटल का नाम नहीं बताया कि हमारी हेल्प हो सके कि कांचीपुरम जैसे पल्लवास की कैपिटल है तो चालुक्यास की कैपिटल क्या है। तो यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगी, देखो एई होल, एई होल के अंदर एक बहुत फेमस एई होल इंस्क्रिप्शन भी आपको देखने को मिलती है history के अंदर, बाद में बताऊंगा उसके बारे में। मंदिर भी है यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे। ये जो एई होल है ना जगह, ये कैपिटल थी चालुक्यास की, ये इस टाइम पर इनका एक इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर भी था। अब देखो कई बार आपको ये अगर डाउट रहता है ना कि यार हम ancient history में कैसे बताएं कि क्या किसका ट्रेडिंग सेंटर था क्या था, यार बस इतना आपको पता होना चाहिए कि कोई अगर कोई बड़ी डायनेस्टी है ना जिसके बारे में मतलब बड़े लेवल पे बात हो रही है, वो बहुत फेमस है, आप कहो कि history में हाँ मैंने अच्छा खासा उसकी तारीफें सुनी है, तो ट्रेड तो करते ही होंगे ना, वरना उस टाइम पर चलाएंगे कैसे। और एक मैं आपको हिंट और बता देता हूँ, जो कि मैंने जब ध्यान से चीज़ों को आजकल पढ़ा तो एक हिंट और फाइंड करी है मैंने, 99% चीज़ों में ये चीज़ आपकी वर्क कर जाएगी। साउथ इंडिया कहने का मतलब ये है डेक्कन या फिर दक्षिण, जब भी इनका शब्द आए ना पेपर के अंदर तो याद रखना यहाँ पर जितने भी रूलर्स होंगे, चोला, चेरा, पांड्या, एंशिएंट मेडिवल से बिलोंग करते हुए, कोई भी, बस साउथ इंडिया, बस मतलब ये ना बस नर्मदा रिवर के नीचे वाला जितना भी पोर्शन है हमारा, हमारा जो एक तरीके से जो पेनिनसुलर इंडिया का पार्ट है, इस टाइम पर यहाँ पर एंशिएंट मेडिवल के अंदर आपको जो भी डायनेस्टीज दिखेंगी भाई, यहाँ से बहुत सारी रिवर क्रॉस होती है, यहाँ पर बड़े सारे पोर्ट्स हैं, कोस्टल एरियाज बड़े सारे हैं, तो याद रखना यहाँ पर एक कॉमन फैक्टर 99% टाइम्स वर्क करेगा कि ये इनका एम्पायर प्रॉस्परस इसलिए था कि ये ट्रेड पक्का करते होंगे। ट्रेडिंग एक्टिविटी नॉर्थ इंडिया में किसी एम्पायर के अंदर फिर भी कम देखने को मिल सकती है, साउथ इंडिया में आप मार्क करके आ जाना अगर आए कि 99% टाइम ट्रेडिंग एक्टिविटी होती थी। ये एक ancient history की एक सबसे बड़ी हिंट है। बहुत मल्टीपल रीडिंग्स लगाने के बाद मेरे को एक समझ में आया पैटर्न है कि है तो वैसे ऑब्वियस ही, लेकिन ऑब्वियस चीज को भी ऑब्वियस बनाने के लिए दिमाग तो काम करना चाहिए ना, ठीक है। तो ये चीज मैं आपको बता रहा हूँ। आगे देखते हैं क्या है। यही होल की हमने बात कर ली, ये कैपिटल था चालुक्य का और एक इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर के रूप में इमर्ज होकर आया, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पर मंदिर बड़े सारे देखने को मिलते हैं। तो मंदिर की डेवलपमेंट चालुक्यास के टाइम से यहाँ पर शुरू हो गई थी ऐहोल में। ये बाद में चालुक्यस रूलर के सपोर्ट की वजह से रिलीजियस सेंटर्स के तौर पर, रिलीजियस सेंटर के तौर पर उभर कर आया और यहाँ पर हमें बड़े अच्छे अच्छे मंदिर, मंदिर के अंदर नक्काशियाँ, मूर्ति की डिजाइन बहुत अच्छी अच्छी यहाँ पर हमने देखने को मिलती हैं। सवाल ये उठता है, अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़े टाइम पीरियड के अंदर, तो मुझे ये जानना है कि क्या पल्लवास की और चालुक्यास की दोनों साउथ इंडिया की डायनेस्टीज हैं, क्या इनकी आपस में बनती थी? तो देखते हैं। पल्लवास और चालुक्यास जो थे एक दूसरे के लैंड पे इन्वेजन और इंटरवेंशन करते रहते थे, फ्रिक्वेंटली एक दूसरे के लैंड को रेड करते रहते थे। रेड वही चीज होती है कशिश, याद है हमने कोल्ड वॉर के टाइम पे अभी खत्म करा था कुछ टाइम पहले, इंटरवेंशन और इन्वेजन वही चीज है कि कब्जा करने के लिए चीजें मतलब लेने के लिए, एक दूसरे की पावर को हराने के लिए ये फ्रीक्वेंटली इंटरवीन करते रहते थे, इन्वेड करते रहते थे एक दूसरे के लैंड को। इसका मतलब पल्लवास और चालुक्यास नहीं बनती थी उनकी आपस में, ठीक है। स्पेशली ये रेड करते थे एक दूसरे की कैपिटल सिटीज को, क्योंकि कैपिटल सिटीज को रेड करने से फायदा ये है कि मेन सेंटर एक तो वही है, ठीक है, दोनों का मेन आइटम्स ही वहीं रखे गए होंगे। दूसरा क्या है कि पैसा in terms of prosperity and goods सब कुछ आपको कैपिटल सिटी के अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पर बड़े सारे प्रॉस्पेरस टाउन थे कि जैसे मतलब मान लो किसी कंट्री को, किसी कंट्री को अगर इंडिया को नीचा दिखाना है तो वो टारगेट न्यू दिल्ली को कर रहा है, क्योंकि New Delhi is the capital, Delhi is the capital, है ना। ये चीज है एक तरीके से कि हम कंट्री की कैपिटल को अगर वीक कर दें तो एक कंट्री का स्टेटस उससे नीचे हो जाता है। तो हमें यहाँ पर एक सबसे फेमस जो चालुक्यन रूलर history के अंदर हमें देखने को मिलता है, उसका नाम था जिसके बारे में हम ऊपर बात कर रहे थे, वो था पुलिकेशन टू, ठीक है। ब्लू कलर से मैं इसको मार्क कर रहा हूँ, हाईलाइट कर रहा हूँ, पुलिकेशन टू। ये टू क्या है कशिश, वाई टू, क्या हिंट ले सकते हैं हम इससे? तो वन कौन रहा होगा, इसके कोई प्रीडिसेसर्स रहे होंगे, एंसेस्टर्स रहे होंगे, है ना, इसके एंसेस्टर्स रहे होंगे या प्रीडिसेसर्स बोल लो। हमें पुलिकेशन टू के बारे में पहले एक चीज याद रखना, मैं काफी बार उसको बोल चुका हूं, ये चालुक्यन रूलर था, ठीक है, पल्लवा, पल्लवा में गलती मत कर देना, कंफ्यूज मत हो जाना। हमें इसके बारे में एक फेमस प्रशस्ति से पता चलता है जो कि इसके कोर्ट पोएट ने कंपोज करी थी, रवि कीर्ति, ठीक है, रवि कीर्ति। अब चलो हमें डिस्कशन करने के लिए एक नया पॉइंट मिल गया। सबसे पहले तो, सबसे पहले तो आप ये याद रखना कि हमने जो अभी तक सबसे पहले फेमस रूलर्स जो गुप्ता पीरियड के टाइम से जो पढ़े हैं, हमने पढ़ा है Samudragupta, ठीक है, Samudragupta. दूसरा हमने क्या पढ़ा, किसके कोर्ट पोएट के बारे में पढ़ा हमने, हर्षवर्धन। अब तीसरा नाम हमारे सामने क्या आ गया है, पुलकेशन टू। इसी तरीके से मैच द फॉलोइंग आते हैं पेपर के अंदर, इसी तरीके से, ठीक है। तो अगर हम लोग लिखे Samudragupta, जल्दी बताते जाओ मुझे कोर्ट पोएट कौन, आशिमा ये वाला आप बताओ, कशिश, हर्षवर्धन का कौन, हर्षवर्धन का कौन अलंकृता, और पुलकेशन टू का कौन, कशिश ये तो सामने है, ये तो बता दो, रवि कीर्ति, रवि कीर्ति। तो हमें रवि कीर्ति जो है, आपने कॉमन थीम देखी जो मैं अभी एक बोलने जाऊंगा, देखना, ये हमें इसके एंसेस्टर्स के बारे में बताता है। आपने एक टर्म देखी कल से जिसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ये सारे कोर्ट पोएट ये वाला काम नहीं कर रहे हैं क्या, बताना जरा। मैं अब आपसे ये जानना चाहता हूं आंसर, मैंने आपको प्रूव कर दिया कि जीनोलॉजी वाली बात ना सारे कोर्ट पोएट अपने अपने राजा के बारे में कर रहे हैं, इससे क्या हो जाएगा, इससे क्या हो जाएगा जीनियोलॉजी के? चलो फायदे, फायदे डिस्कस करते हैं, बताओ क्या क्या फायदे हैं जीनियोलॉजी के, बताओ क्यों लिख रहे हैं कोर्ट पोएट इनके प्रेडिसेसर्स एंसेस्टर्स के बारे में, क्यों? हम्म, कोर्ट पोएट को खुद को फायदा है, तो आज मैं ऐसा बोल सकता हूँ ना ये कि वाहवाही चाहते थे वो अपनी, राजा को देकर राजा को प्रेस देंगे, खुद उनको फायदा मिलेगा, है ना। और कशिश, और क्या फायदा हो सकता है पूर्वजों के बारे में डिस्कस करने से? क्यों Harishena, बाणभट्ट, रवि कीर्ति, Samudragupta, हर्षवर्धन और पुलकेशन टू के बारे में उनके एंसेस्टर्स के बारे में बताए जा रहे हैं, तारीफें करे जा रहे हैं। Very good, very good, very good. Family history को, सॉरी फैमिली को, फैमिली की history कुछ इस तरीके से पोर्ट्रे करी जा रही है, ऐसा कह सकते हैं कि इसके फैमिली के अंदर जो रूलर्स हैं, जो फैमिली रूलर्स हैं, वो काफी ज्यादा पावरफुल रहे हैं शुरू से। और कोई बता दो, सही बोल रहे हो सारा कुछ ऐसा, मैं तो बस आपके वो जानना चाह रहा हूँ कि और क्या मतलब आइडियाज है आपके दिमाग के अंदर, और बताओ और क्या फायदा। एक तरीके से ये भी तो कह सकते हैं कि आने वाली जनरेशन के लिए ये प्रीवियस history को प्रिजर्व करना चाह रहे हैं, ये नहीं बोल सकते क्या? प्रीवियस history को प्रिजर्व करना चाह रहे हैं, बोल सकते हैं वाली बात कि नहीं, बताओ।
है ना? तो और तो कोई पॉइंट नहीं बनता ना, और किसी को कुछ कहना ठीक है ना इतना? तो ये जो है रवि कीर्ति, इसके एंसेस्टर्स के बारे में बताता चलता है, और this tells us about the ancestors who are traced back through four generation from father to son. चार जनरेशन की बात करता है, ठीक है। और हमें रवि कीर्ति ने जो प्रशस्ति जो लिखी एक तरीके से इसकी पुलकेशिन टू की, हमें यह बताता है रवि कीर्ति उस इंस्क्रिप्शन में कि इसको गद्दी जो मिली थी पुलकेशिन टू को, वो उसके चाचा से मिली थी। अंकल कोई भी हो सकता है, चाचा ही था वैसे, ठीक है। रवि कीर्ति हमें यह बताता है किसके बारे में, किसके बारे में बताएगा, पुलकेशिन टू के बारे में, कि इसने जो एक्सपीडिशंस लीड करी ना, वेस्टर्न कोस्ट पे भी करी, ईस्टर्न कोस्ट पे भी करी। अब देखो तारीफ के पुल बंदना स्टार्ट, कोर्ट पोएट का तो काम ही यही है, हमने देखा। कह रहा है वेस्टर्न कोस्ट और ईस्टर्न कोस्ट दोनों जगह पर इसने एक्सपीडिशंस लॉन्च करी। ये एक्सपीडिशन वर्ड क्या होता है, क्या होता है इसकी, ये अंग्रेजी का मतलब एक्सपीडिशन, हम्म, कुल मिलाकर मतलब वही बैटल, इन्वेजन, इंटरवीन करने के लिए एक बैटल लीड कर देना, है ना, ताकि दुश्मन को हराकर उसको नीचा दिखाकर उसके ऊपर कब्जा कर लेना, यही होता है एक्सपीडिशन का मतलब, ठीक है। इसके बाद इसने ये भी ये भी देखा कि जो हर्षवर्धन डेक्कन की तरफ आ रहा था उसको रोका जाए। He check the advance of Harshvardhan का मतलब ये है कि वो जो एडवांस कर रहा था, जिसमें मान लो कि यहाँ पर है हर्षवर्धन, तो ये, ये जो यहाँ पर ये जो चला आ रहा है, इसको एक तरीके से रोकना, इसके ऊपर बैरियर लगाना, ये भी काम करा पुलकेशिन टू ने। ये हमें सब रवि, रवि कीर्ति बता रहा है, इसका कोर्ट पोएट, इसकी तारीफ हो गई पुल बांधने के लिए, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर शब्दों के साथ काफी ज्यादा ये खेलता है रवि कीर्ति, जैसा कि हमने प्रीवियस क्लासेस के अंदर देखा था, और भी कोर्ट पोएट्स यही करते हैं। कहता है हर्ष का मतलब होता है खुश होना, हैप्पी। हर्षवर्धन का मतलब है, कह रहा है उसके नाम में जो शब्द छुपा हुआ है वो है खुश रहना, ठीक है। पोएट ये कहता है after his defeat, after his defeat Harsh was no longer Harsh. ये कौन किसकी बेइज्जती कर रहा है जरा बताओगे मुझे, कौन किसकी बेइज्जती कर रहा है?
रवि कीर्ति ये लिख रहा है, किसकी तारीफ करेगा ये? पुलकेशन टू की। क्या कह रहा है कि पुलकेशन टू ने किसको हरा दिया? हर्षवर्धन को। कह रहा नाम में इसके है आयरनी कि इसका मतलब होता है खुशी, उल्लास, हैप्पीनेस। कह रहा है अब ये हारने के बाद, मुंह की खाने के बाद, जब इसको, इसके रूल को वाइप आउट कर दिया गया, अब ये खुश नहीं है बिल्कुल भी। तो यही तारीफ करने का और नीचा दिखाने का सामने वाले को और अपने राजा की वाहवाही करने का एक तरीका होता था कोर्ट पोएट्स का। कोई, कोई इसमें वो रट्टा मारने वाली बात तो है नहीं। अच्छा, एक, एक, एक तो ये चीज़ हो गई। मुझे ये जानना है आपसे, जल्दी से बताओ अगर रिकॉल कर पा रहे हो तो, ये जो पुलकेशन टू है ये कौन सा रूलर है? ये चालुक्य है या फिर ये वो है पल्लवा किंग है? बताओ। ये चालुक्य, ये चालुक्य है, ठीक है, ये चालुक्य रूलर है। ये चालुक्य रूलर है तो हमने ये तो देख लिया कि हर्षवर्धन एक तो उसने हरा दिया। इस टाइम पे हम लोग तीन डिबेट कर रहे हैं ना एक तरीके से कि पल्लवास की, चालुक्यास की और हर्षवर्धन की। हर्षवर्धन को वाइप आउट कर दिया पुलकेशन टू ने, ठीक है, ये खुद चालुक्य रूलर है। अब बात करते हैं पल्लवास की। पल्लवास को भी इसने अटैक करा। देखो Pulakeshin also attack the Pallava king, ठीक है, और पल्लवा किंग जो है ये कह रहा है कि वो छुपा हुआ था कांचीपुरम की दीवारों के पीछे, मतलब टाउन के पीछे, मतलब तरीके से अपनी आर्मी लेकर खड़ा हुआ था। वो ये कह रहा है कांचीपुरम की दीवारें, मतलब बॉर्डर, बॉर्डर की बात हो रही है यहाँ पर, कोई ऐसे कोई बिल्डिंग की बात नहीं हो रही। कांचीपुरम शहर की दीवारों के पीछे कहने का मतलब है उसके बॉर्डर के पीछे खड़ा हुआ था, लेकिन ही वॉज सो, मतलब क्या कहते हैं इसको, स्किल्स इतनी ज्यादा थी, ही वॉज सो स्किल्ड। किसकी बात कर रहा हूं मैं? पुलकेशन टू की, कि उसने हर्ष को तो हराया, हर्षवर्धन को तो हराया, साथ में ये जो वो था, क्या नाम है इसका, इसका रूलर कांची, ये पल्लवा किंग, इसको भी हराया, ठीक है। आप मुझे कल की क्लास में एक तो वो दुआ वाली बात भी बताओगे और ये भी बताना कि कौन से पल्लवा किंग को हराया था, इसका नाम पता करके बताना मुझे जरा, ठीक है, डन। लेकिन चालुक्यास की जो विक्ट्री थी वो काफी छोटे समय के लिए थी, ठीक है। अल्टीमेटली चालुक्य और पल्लवास आपस में लड़ते रहते थे, फिर हमने ऊपर पढ़ा था ना, फ्रिक्वेंटली रेड करते रहते थे एक दूसरे की टेरिटरी को, लड़ते रहे। फिर उनकी कोई और जनरेशन आई, फिर उसने कहा मैं बदला लूंगा, ये लूंगा, वो लूंगा, इसका कब्जा, उसका कब्जा, इसकी टेरिटरी पे इन्वेजन, उसकी टेरिटरी पे इन्वेजन, जिसकी वजह से फाइनली बाद में एशियन इंडिया के डीप एंड में जाकर राष्ट्रकूट का रूल आ गया और चोलास का रूल आ गया फाइनली। मतलब आपस में लड़ते लड़ते इनका फायदा उठाया, उठा लिया राष्ट्रकूटा रूलर्स ने और चोला डायनेस्टीज ने, चोला डायनेस्टी के रूलर्स ने, जिसके बारे में हम सेवेंथ क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है।
और जो कोस्ट वाली बात है ना, वो कह रहा है कुछ अदर रूलर्स बताओ जिसने कोस्ट को ट्राई करा था मतलब कंट्रोल करने के लिए, तो आप कुछ मत करना, बस ये चीज बताने के लिए ना आप सिर्फ डेक्कन के साउथ इंडिया के रूलर्स को देख लेना, बस दक्षिण पथ के रूलर्स को देख लेना, कभी भी history के किसी भी चैप्टर के अंदर दक्षिण पथ के रूलर्स को देख लेना, बस आपको पता लग जाएगा कि इनमें से जो साउथ इंडिया डेक्कन का रूलर है उसने कोस्ट को कभी ना कभी तो कंट्रोल कर रही होगा, बिकॉज कोस्ट की यहाँ पर जरूरत थी फॉर द ट्रेडिंग एक्टिविटीज, ठीक है।